दिली के डिप्रेसीम और शिक्षा मंत्री मनिश सिसोधिया ने दिली के प्राइबिट स्कूलों में बढ़ रही फीज को लेकर बढ़ा बयान दिया मनिश सिसोधिया ने कहा जो स्कूल अपने दम पर फीज बढ़ा रही है उनके खिलाब हम कारवाई करेंगे उन्होंने कहा साल 2015 के बाद से हमने दिली के सभी स्कूलों की फीज बढ़ने नहीं थी और ये सब कोविड के समय साल 2020 तक जर रहा हाला कि अब हमने बहुत सीमित स्कूलों को 2-3 प्रतेशत तक की फीज बढ़ाने की अनुमती दी है लेकि औजिट कराया था अगर कोई स्कूल अपने अनुसार फीज को बढ़ाता है तो उसके खिलाब कारवाई जरूर होगी हमने 2015 के बाद से प्राइवेट स्कूलों की फीज बिल्कुल नहीं बढ़ने की यहां तक की 2016-2017 में जब बहुत सारे स्कूलों ने फीज बढ़ाने की मांग की तो हमने सब को कहा कि हम आपके खाते चेक करेंगे हमने आडिट कराया सारे स्कूलों का जिस जिस के पास भी पैसा बैंक बैलेंस में उनकी एफडीज में रखा हुआ था उन्होंने फीज का मोटा मोटा पैसा लखे रखा हुआ था किसी को हमने फीज बढ़ाने की जाज़त नहीं दी 2017, 2018, 2018, 2019, 2020 फिर दोनों कोविट के एर्स में किसी को जाज़त नहीं दी अब कुछी स्कूलों के जहां हमने पूरी चेकिंग कराके कि उनके पास अब कोई पैसा नहीं है और उनको पैसा थोड़ा बहुत बढ़ाना पड़ा है तो उनको बहुत लिमिटेड किसी को 2% किसी को 3% बढ़ बहुत मतलब इक्का दुक्का स्कूल है इसके अलावा अगर कोई स्कूल अपनी मनमर्जी से फीस बढ़ा ले रहा है तो उसके खिलाफ जैसे ही पैरेंट्स की शिकायत आती है हम पूरी उसकी जांच कराते हैं उसका ओडिट कराते हैं और उसके खिलाफ एक्शन भी लेज़े अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें